हलो फ्रेंड्स असलाम अलेकुम आज मैं बताऊंगी आपको कि समोसव की जो मार्केट स्टाइल में होते हैं उसकी रेसिपी कैसे बनाई जाती है बहुत ही क्रिस्पी बनेंगे तो चलिए स्टार्ट करते हैं तो यहां पर मैंने ले लिया है तीन कप मैदा और इसको लेने के अच्छे से छान लिया है इसके एलावा मैंने यहां पर एक चमच रज़वाइन लिये इसको मैंने हलका सा रोस्ट कर लिया है और साथ में लिया है सॉल्ट कि हाफ-कप की बराबर लिया और थी ऑपनी तो आपणा है मैंने NG है आप चाहे तो इसमें ढल डापी यूज कर सकते और थोड़ा सा पाणी इसमें यूज होगा for PNAD to चलिए ham स्टार्ट करते हैं तो सबसे पहले मैदे में हम अपना जो अजबाई और सॉल्ट है वो हमिसमें मिक्स कर लेते हैं और हम इसमें डाल देंगे घी की कॉंटिटी इतनी होनी चाहिए कि उसको मिलाने के बाद बिना पानी मिला है अगर आप उसको मुठी बांदे तो वो एकटा हो जाए जैसे मैं अभी आपको पताऊंगी यह मिक्स कर लिया है और जब मैं इसको हाथ में इखटा लूँगी तो यह एकदम से मिक्स हो जाएगा यह देखें यह इस टाइप से पूरा इखटा हो जाए अलग अलग ना रहे हैं अब मैं हलका सा पानी डालूँगी ताकि इस एक टाइट डो बन जाए दो चमच के बराबर इसमें पानी डाला है और यह अच्छा टाइट डो बन गया है माँकी इसको नीट करने के लिए पांच माण पहु चूका है अब इसको हम थोड़ी देर के लिए धंकर रैस्ट करने के लिए रग देते हैं før जब तक हम इसकी फिलिंग करते हैं विलिंग के लिए सबसे पहले मैं लिए направ़ एक च चाट मसाला है इसमें हल्दी पाउडर आदा चम्मच है बाकी सारी चीज़े एक एक चम्मच है आप चाहें तो इसमें हम चूर भी यूज़ कर सकते हैं और यहां पर मैंने हरा धनिया लिया है और बॉयल पटेटो लिए है तो सबसे पहले हम पटेटो को मेशर की हेल्प से बड़े बड़े पीसेज हैं वो भी हमें देखें जादा हमें मैश नहीं करना है कि मैश हो चुका है अब हमें कड़ाई में दो ती स्पून की बराबर तेल डाल देते हैं और जितने हमारे सूखे मसाले थे तीरा सौफ हरी मेर्च चाट मसाला हल्दी यह सब हम इसमें डाल देते हैं एक दू मिर्ट चलाने के अब हम इसमें अपने आलू मैश कर देते हैं और इसको भी हमें जादा नहीं बना पकाना है बस हलका सा इसको एक मिक्स करना है इसमें सॉल्ट डालें और हराधनिय डालें और एक बार फिर से इसको मिलाकर इसको एक बॉल में निकाल लें यह हमारा आटा है इसको हम एक बार और नीट करेंगे अच्छे से ताकि यह जो अलग-अलग दिख रहे सूखा सूखा सा वो ना लगे और यह नीट करने के बाद यह आटा मेरा बल्कुल रेडी है अब हम इसकी बॉल्स बना लेते हैं तीन कप मैदे में आपकी कम से कम 15 या 16 समोसे अच्छे साइस के 10 रुपे वाले बन जाएंगे अब हम इसको बेल लेते हैं इसको ना जादा पतला बेलना है और ना ही जादा बहुत मोटा बेलना है इसको मैं आपको बताती हूं इसको कितना आपको ठीक बेलना है इसको बीच में से कट कर देंगे अब हम यह देखिए इसकी एजेस आप देख सकते हैं इसको हमें इतना ही मोटा रखना है और आपको मैं एक समोसा फिल करके पहले बता देती हूं तो सबसे पहले इसकी एजेस पर हम थोड़ा सा वाटर अप्लाई करेंगे जिससे कि यह जिपक जाए और अच्छे से कोन बन जाए इस फिलिंग में आप जो दिल चाहे वो यूज़ कर सकते हैं लेकिन मुझे जो अलू वाली फिलिंग है वही जादा अच्छी लगती है और इसकी एजेस पर भी हम पानी लगा लेंगे और इसको ऊपर से भी अच्छे से स्टिक कर देंगे इसे बीच में एक हलका सा फोल्ड दे आए तो हम स्टार्ट करते हैं इसमें डालना और जादा गर्म नहीं होना चाहिए हलका सा गर्म होना चाहिए और इसको लो फ्लेम पर ही पकाना है फ्राय करना है क्योंकि लो फ्लेम पर जितना पकेंगे यह उतना ही अच्छा क्रिस्प होंगे मेरे यहां पर जब भी बनते ह यह कम से कम दो दिन तक क्रिस्पी रहते हैं अगर जब जादा बनते हैं यह देखिए इसको फ्राइ होती है कम से कम 20 मिनट हो चुके हैं और यह फ्राइ होकर आप मेरे बाहर निकाले हैं यह मेरा सेकंड बेच था पहला बेच मेरा अभी तक सबने खा भी लिया है तो यह समय से बिल्कुल रेडी है रेस्टोरेंट स्टाइल वो बिल्कुल अच्छी होटल के बराबर की टकर देने वाले हैं आप इसको बनाए ट्राइ कीजिए और मेरे चैनल को सब्सक्राइब जरूर कीजिए वीडियो पसंद आये तो इसको शेयर और लाइक जरूर करें मिलते हैं अगली वीडियो में अल्लहाफेज